Students, this is Mahavir Jain. और अभी हमने पहले वाले जो वीडियो देखे BSc nursing and GNM, अब हम इसी फील्ड का एक जो डिप्लोमा कोर्स है वो है anm, जो कि स्पेशली लेडीज़ के लिए होता है, गर्ल्स के लिए होता है। इसमें बॉयज़ पार्टिसिपेट इस कोर्स में नहीं कर सकते, इसके लिए सिर्फ गर्ल्स के लिए ये कोर्स है ANM, auxiliary nursing midwifery course ANM। ANM का जो काम रहता है हॉस्पिटल्स के अंदर वो प्राइमरी डील्स के लिए रहता है। जैसे ऑपरेशन थिएटर को मान लो किसी का ऑपरेशन होने वाला है तो उससे पहले और बाद की पूरा सेटिंग करना, उसके अलावा रिकॉर्ड्स मेंटेन करना, पेशेंट का केयर करना, ये सभी जो स्टार्टिंग प्रोसेस होती है वो सारा जो प्रोसेस है वो anm देखती है। anm course की अगर हम कोर्स ड्यूरेशन की बात करें तो anm का जो कोर्स कंप्लीट ड्यूरेशन है वो 2 ईयर का रहता है, साथ में इसके साथ इंटर्नशिप भी रहती है। तो कुछ कॉलेजेस तो 2 ईयर का complete course plus 6 month की इंटर्नशिप भी करवाते हैं, और कुछ आपका 2 ईयर में भी इंटर्नशिप 18 प्लस इंटर्नशिप 6 मंथ का इंटर्नशिप रहता है। अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो anm का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है वही gnm का भी रहता है। इसमें भी 10+2 आपको 50% मार्क्स चाहिए और 70 ईयर का एज होना चाहिए, तो आप anm course के लिए अप्लाई कर सकते हैं और anm course के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। anm के लिए इंडिया के हर एक स्टेट में काफ़ी सारे कॉलेजेस अवेलेबल है। अगर अपन एक अप्रोक्सीमेट आइडिया देखें तो 1800 प्लस कॉलेजेस हैं anm के लिए, जो ऑल इंडिया में अलग अलग स्टेट में अलग अलग कॉलेजेस आपको मिल जाएंगे। और जैसे राजस्थान की बात करें तो ruhs के थ्रू जो कॉलेजेस अप्रूव्ड है उन कॉलेजेस में आपको सीट्स अवेलेबल मिल जाएगी, है ना। फीस की बात करें तो गवर्नमेंट कॉलेज में तो फीस ना के बराबर होती है, बिल्कुल नॉमिनल फीस के ऊपर एडमिशन होता है। जैसे राजस्थान में anm के जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं उनमें बहुत नॉमिनल फीस पे आपका एडमिशन हो जाता है और परसेंटेज मेरिट बेसिस पे आपका एडमिशन होता है, क्योंकि सीट्स लिमिटेड रहती है। तो आपका जो लोकल CMHO office है वहाँ पे आपको इसका पूरा ऑनलाइन फॉर्म आता है, फॉर्म आपको फिल करना होता है और आपको पूरा उसके डॉक्यूमेंटेशन अटैच करके अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर जो है, Medical ऑफिसर है, उनके ऑफिस में भेजना होता है। उसके थ्रू आपको पूरा मेरिट के थ्रू अलॉट होता है। और जैसे राजस्थान में तो ruhs के थ्रू पूरा प्रोसेस होता है। सैलरी की अगर हम बात करें कि anm course करने के बाद सैलरी कितनी मिल सकती है, तो वो हॉस्पिटल पे और डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में, डिफरेंट डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट में, डिफरेंट डिफरेंट हॉस्पिटल में आपको सैलरी पैकेज भी डिफरेंट ही मिलेगा। लेकिन अगर इनिशियली हम बात करें तो 15,000 रुपये से लगाकर आपको 35,000 रुपये तक आपको जॉब मिल सकती है। एरिया की बात करें तो इसमें प्राइवेट सेक्टर, गवर्नमेंट सेक्टर सभी जगह जॉब अवेलेबल है। जैसे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हो गए, प्राइवेट हॉस्पिटल्स हो गए, NGOs हो गए, नर्सिंग होम्स हो गए, इन सभी में जाके आपको अच्छे से जॉब मिल सकती है। कॉलेजेस की अगर अपन बात करें तो आसाम डाउनटाउन यूनिवर्सिटी हो गया, निम्स यूनिवर्सिटी हो गया, तीर्थंकर महावीर यूनिवर्सिटी हो गया, रामा यूनिवर्सिटी हो गया, पारुल यूनिवर्सिटी हो गया, काफ़ी सारे अच्छे यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पे anm gnm के कोर्सेज अवेलेबल हैं, bsc nursing के कोर्सेज अवेलेबल हैं, नर्सिंग फील्ड के काफ़ी सारे कोर्सेज और पैरामेडिकल के कोर्सेज अवेलेबल हैं।
ANM course करने के बाद में जॉब स्कोप्स की तो 1% भी कोई कमी नहीं है, बट यही है कि आप 2 साल का डिप्लोमा कोर्स करते हैं, उससे बेटर अगर आप साइंस स्ट्रीम से हैं तो bsc, अगर बायो स्ट्रीम से हैं तो bsc nursing course ज़रूर ज्वाइन करें। anm अगर मान लो कि आपके पास साइंस स्ट्रीम नहीं है तो आप anm course join कर सकते हैं। anm course के बाद अपने कोर्स को अपडेट कर सकते हैं, उसके बाद आप bsc nursing में एडमिशन ले सकते हैं या आगे फर्दर डिप्लोमा कोर्स या आगे पीजी कोर्स कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए bsc nursing, GNM, ANM तीनों कोर्स लेके आए हैं। और अगर GNM और bsc nursing course की डिटेल आपको जाननी है और या बाकी के कोर्सेज जैसे आयुष कोर्सेज हो गए, बाकी सारे कोर्सेज के लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल हैं। तो आप अगर कोई भी कोर्स की जानकारी चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके Other Courses की भी इंफॉर्मेशन पूरी ले सकते हैं। अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया है तो please like, share, subscribe. Thank you.